जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel SHIVA ONLINE CLASSES में। दोस्तों, आपके सामने आपकी स्क्रीन पर है इस समय पैरा रेजिमेंट ट्रेनिंग सेंटर 2019 में जो भर्ती हुई थी उसका ओरिजिनल रिटन टेस्ट की pdf। और दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपके लिए इस पेपर का सेक्शन बी कराने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों पिछली वीडियो में हमने आपके लिए इस सेक्शन सॉरी इस पेपर का सेक्शन ए करा चुके हैं, जिसमें हमने आपके लिए दोस्तों सॉरी वन टू फिफ्टीन क्वेश्चंस करा दिए हैं। तो आज हम दोस्तों सेक्शन बी डिस्कस करेंगे, जिसमें जनरल साइंस के 15 क्वेश्चंस होंगे। तो सबसे पहले दोस्तों आपको बता दें कि अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि दोस्तों आपके लिए हम इसी तरह से इंडियन आर्मी के ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर्स की जो pdf है उसको लेकर आते रहते हैं। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको वीडियो बहुत पसंद आएगी और इसमें जो क्वेश्चंस हैं वो एकदम सिलेक्टेड लेवल के हैं दोस्तों, क्योंकि ये जो क्वेश्चन है वो इंडियन आर्मी के पैरा रेजिमेंटल ट्रेनिंग सेंटर की जो रिलेशन भर्ती हुई थी उसमें आया है। ठीक है, तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो दोस्तों ये है आपका पेपर, इसमें कुछ फर्स्ट पेज पे कुछ आपके लिए हिदायतें दी हुई होती हैं, इंस्ट्रक्शंस होते हैं। इनको आपको पेपर में कॉपी पेन लेके जाने से पहले, मतलब आपको अपना जो पेपर है उसको करने से पहले इसको ठीक से पढ़ लेना चाहिए। तो दोस्तों ये है सेक्शन ए जो कि मैं आपको पिछली वीडियो में करा चुका हूँ। तो दोस्तों अभी हम चलते हैं सेक्शन बी की तरफ, जिसमें हम आपके लिए 16 टू 30 क्वेश्चंस कराएंगे जो कि जनरल साइंस के होंगे। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 16 है, what is the percentage of blood in human body. ठीक है, मनुष्य के शरीर में रक्त की मात्रा कितनी होती है। तो क्वेश्चन नंबर 16 का जो सही आंसर है दोस्तों वो है ऑप्शन डी 7%। ठीक है, मनुष्य के शरीर में रक्त की मात्रा कितनी होती है, 7%। क्वेश्चन नंबर 17 है, one horse power is equal to, one horse power किसके बराबर होता है। तो क्वेश्चन नंबर 17 का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन बी 746 वाट। ठीक है, तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 16 और 17 हो चुके हैं। क्वेश्चन नंबर 18 की तरफ चलने से पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों कि ये जो क्वेश्चन पेपर है इसकी pdf हमें बड़ी ही मुश्किल से हम आपके लिए लेकर आए हैं। आप चाहें तो दोस्तों इस वीडियो को अभी पॉज करके यूट्यूब पर सर्च मारकर देख सकते हैं। आपके लिए मैं वादा करता हूं कि पूरे यूट्यूब पर आपके लिए इस तरह से जो ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर की pdf है वो आपको कहीं पर नहीं मिलेगी, क्योंकि दोस्तों ये pdf कैसे ली है उसको मैं ही जानता हूं। बस आपके लिए पेपर्स बहुत सारे मिल जाएंगे, लेकिन वो पूरे के पूरे टिक मार्क्स पेपर होंगे और उनकी जो हार्ड कॉपी है पेपर वो होगा। ठीक है, आपको pdf कहीं पर भी नहीं मिलेगी। आप चाहें तो अभी के अभी चेक कर सकते हैं इस वीडियो को कट करके, लेकिन दोस्तों मैं आपको गारंटी देता हूं कि आप इस वीडियो को कट करके जाएंगे, चेक करेंगे, आपको कुछ नहीं मिलेगा, आप फिर से इसी वीडियो पर आएंगे। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको वीडियो बहुत ही पसंद आएगी। तो क्वेश्चन नंबर 17 है दोस्तों हमारा, सॉरी 17 हो चुका है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 18 है, Human bone is found in fibular, ठीक है, मनुष्य की हड्डी फेबुलर पाई जाती है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 18 का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन बी इन फीट। तो ह्यूमन की जो, मनुष्य की जो हड्डी होती है फेबुला जिसका नाम है वो पाई जाती है पैरों में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 19 की तरफ चलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 19 है हमारा, what are the primary colours, प्राथमिक रंग कितने होते हैं? तो क्वेश्चन नंबर 19 का सही आंसर है आपका ऑप्शन सी 3, प्राथमिक रंग जो होते हैं वो 3 होते हैं। क्वेश्चन नंबर 20 है, what is the device used to generate electric current, ठीक है, विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति को क्या कहते हैं? तो क्वेश्चन नंबर 20 का सही आंसर है ऑप्शन ए जनरेटर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 21 की तरफ चलने से पहले दोस्तों आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप इस वीडियो को लाइक करना और हमारे चैनल पर अगर अभी तक नए हैं, चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 21 है, टाइफाइड किसके कारण होता है? तो टाइफाइड जो दोस्तों है वो आपका होता है बैक्टीरिया के कारण। तो क्वेश्चन नंबर 21 का सही आंसर है option D bacteria. Question number 22 है दोस्तों आपका, what is the basic units of life, जीवन की मूलभूत इकाई क्या है? तो क्वेश्चन नंबर 22 का सही आंसर है आपका ऑप्शन बी कोशिका, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 23 है, what is the flash bulb coil made of, flash bulb का तार जो होता है वो किसका बना होता है? तो क्वेश्चन नंबर 23 का जो आंसर है दोस्तों वो है आपका ऑप्शन ए मैग्नीशियम। जो फ्लैश बल्ब का तार होता है वो मैग्नीशियम का बना हुआ होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 24 की तरफ चलने से पहले आप सभी से एक बार फिर से रिक्वेस्ट होगी कि दोस्तों अगर आप आर्मी में सच्ची में ही भर्ती होना चाहते हैं 2021 में तो आपको हमारे चैनल से बेस्ट कोई सा चैनल नहीं मिलने वाला है, क्योंकि दोस्तों हम आपके लिए यहाँ पर ओरिजिनल पेपर्स डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 24 है, सूर्य की किरणें पृथ्वी पर कितने मिनट में पहुंचती हैं? तो क्वेश्चन नंबर 24 का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन सी 8 मिनट 20 सेकेंड। जो सूर्य की किरणें हैं वो पृथ्वी तक पहुंचने में दोस्तों 8 मिनट 20 सेकंड का समय लेती हैं। क्वेश्चन नंबर 25 है, who was the first to discover the cell, कोशिका की खोज सबसे पहले किसने की? क्वेश्चन नंबर 25 का जो सही आंसर है दोस्तों वो है आपका ऑप्शन ए रॉबर्ट हुक, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 26 है दोस्तों आपका, dash is the essential in soil for plant growth, ठीक है, मिट्टी में पौधे उगाने के लिए डैश का होना जरूरी है। तो क्वेश्चन नंबर 26 का सही आंसर है ऑप्शन ए नाइट्रोजन, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर 27 की तरफ चलने से पहले दोस्तों हम आपको बता दें कि आप इस जो वीडियो है, ये जो पेपर है, इसको आप हमारे Telegram channel SHIVA ONLINE CLASSES से डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 27 है आपका, what is the sorry which of the following is used in thermometer. Thermometer में कौन सा पदार्थ प्रयोग किया जाता है? तो थर्मामीटर में दोस्तों कौन सा पदार्थ प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 27 का सही आंसर होगा ऑप्शन ए पारा। ठीक है, थर्मामीटर में पारा यानी कि मरकरी प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, काफ़ी बार आपके एग्जाम्स में ये जो क्वेश्चन है वो रिपीट होता रहता है। क्वेश्चन नंबर 28 है, H two O two is chemical formula for, H two O two dash का सूत्र है। तो क्वेश्चन नंबर 28 के ऑप्शंस आपके सामने इस प्रकार हैं दोस्तों, oxygen hydride, water, hydrogen oxide और हाइड्रोजन पेरोक्साइड। तो क्वेश्चन नंबर 28 का सही आंसर है ऑप्शन डी हाइड्रोजन पेरोक्साइड। ठीक है, तो दोस्तों आपको 29 नंबर क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले आप सभी को बता दें कि दोस्तों आपके लिए हमारे चैनल पर आर्मी की तैयारी के साथ साथ आर्मी की वैकेंसीज के बारे में भी सबसे पहले डिटेल मिलती है। इंडियन आर्मी के कहीं पर भी पूरी इंडिया में वैकेंसीज निकलती हैं तो सबसे पहली जो वीडियो होती है दोस्तों वो आपको हमारे चैनल पर मिलेगी। तो आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने से दो दो फायदे हैं। सबसे पहले तो आपको वैकेंसीज आपके एआरओ के लिए कब निकलेंगी वो पता चलेगा, और नंबर दो आपके लिए जो रिटन टेस्ट के लिए मटेरियल है, ओरिजिनल क्वेश्चंस पेपर हैं, वो भी आपको मिलते रहते हैं। क्वेश्चन नंबर 29 है, लाइटेस्ट गैस इज डैश, हल, सबसे हल्की गैस जो होती है वो कौन सी होती है? तो सबसे हल्की गैस होती है दोस्तों कौन सी? हाइड्रोजन। ठीक है, अभी चलते हैं दोस्तों लास्ट क्वेश्चन की तरफ, लेकिन इस क्वेश्चन को पढ़ने से पहले मैं आपको एक चीज़ ध्यान दिला देना चाहता हूं कि ये जो क्वेश्चन है दोस्तों, मैंने जो पिछला पेपर कराया था मुजफ्फरपुर एआरओ का, उस पेपर में ये क्वेश्चन रिपीट हुआ था। तो इसका क्वेश्चन का जो आंसर है वो आपको पता होगा। निम्न में से मोतीझरा और हैजा को फैलाता है, चींटी, चूहा, मच्छर या फिर मक्खी। तो दोस्तों अगर आपने वो वीडियो देखी होगी तो आपको इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो सच में पता होगा। तो जिन्होंने वो वीडियो नहीं देखी है उस वीडियो को भी जाकर देख लें। वो मुजफ्फरपुर एआरओ के दोस्तों ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर था जो कि जीडी का था। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी मक्खी। तो ये थे दोस्तों 30 क्वेश्चन जो कि सेक्शन बी जनरल साइंस के थे, 16 टू 30। और इस वीडियो को जो सेक्शन ए है उसको मैं पिछली वीडियो में आपके लिए करा चुका हूं, तो आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो वीडियो को जाकर जरूर देखें। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। और यहाँ फर्स्ट पेज पर कुछ इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं, इसके ऊपर भी मैं वीडियो बनाकर अपलोड कर चुका हूँ। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। जाते जाते आपसे एक रिक्वेस्ट होगी बस कि वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें, और अगर चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।